हेलो आल कैसे हो आप सब आई होप आप सब अच्छे होगे तो आज की जो हमारी रीडिंग है यह हम करने वाले हैं आपके पर्सन के बारे में हम करेंगे देखेंगे आज इस रीडिंग में कि आपके पर्सन अभी इस वक्त क्या सोच रहे है ठीक है इस टॉपिक पे हमारी आज कि ये reading रहेगे अभी इस वक्त की ये reading रहेगी mice लकी अभी थो टाइम चल रहा है ठीक है कई एक से टाइम्लेस रीडिंň है और मेरी हर रीडिंग जो हैомडेस रीडिंग होती है ठीक है तो ये भी एक टाइम्लेस रेहाई है आप जब भी इसे देखे उस वक्त के लिए आपके person की thinking रहने वाली है ये ठीक है तो बात करते हैं कि आज का हमारा topic मैंने ये choose किया है वो अभी इस वक्त क्या सोच रहे हैं ठीक है तो चलिए फिर reading start करते हैं देखते हैं कि आपके person क्या सोच रहे हैं general reading है collective reading है ठीक है और I hope आप सबके साथ reading resonate करेगी comment box बंद रखा है अभी comment box open नहीं होगा और I think मैं कभी open भी नहीं करूँगी ठीक है तो चलिए reading start करते हैं so energy oracle card से जो है न मैं आपको जो है पहले reading करूँगी उसके बाद जो है मैं दुसरे डेक से रीडिंग करूँगी ठीक है तो चलिए start करते हैं आज की अपने ये रीडिंग प्लीज इन्वर्स काइड में जो भी वीवर्ट देख रहे हैं प्लीज गाइड में जो भी वीवर्ट देख रहे हैं उनके portion के energies क्या हैं अभी प्लीज इन्वर्स काइड में प्लीज इन्वर्स प्लीज इन्वर्स काइड में ओके सो फर्स्ट कार्ड मैं निकाल रही हूँ आगे कार्ट्स निकालते हैं सेकेंड कार्ड थोर्ड कार्ड डीटिल रीडिंग करेंगे हम चुकि यह अभी हमारी सुबा की डीटिल रीडिंग है तो थेकेंड डीटिल डीडिंग ही करेंगे हम ठीके ना बॉटम अफ़ टड़क है विक्ट्री का कार्ड देखो अभी फिलहाल मैं देखूँ आपके कार्ड में तो आपके cards जो हैं जैसा कि bottom of the deck मुझे दिख रहा है कि आपके energy में बहुत ही अच्छे cards आए हैं ठीक है और victory का bottom of the deck का card है यानि कि आपके person इस relationship में victory चाहते हैं आप victory चाहते हो ये victory लाने के बारे में यानि कि इस relationship को success बनाने के बारे में आपके जो person है ये thinking कर रहे हैं ठीक है ऐसी मुझे जो है ना मुझे energy feel हो रही है नजर आ रही है ठीक है ओके तो मुझे victory नजर आ रही है आपके reading ठीक है आपके cards में तो अभी फिलहाल तो आपके person की thinking में देखू तो अभी फिलहाल की thinking मुझे काफी बहतर दिखाए दे रही है काफी positive thinking लिये हुए है ये person ठीक ना यहां पर जो कार्ड्स हैं इसके अनुरसार से विक्टरी का कार्ड मुझे बता रहा है कि आपके पर्सन बहुत ही पॉजटिव हो रहे हैं ठीक है आगे देखो इस रिलेशन्सिप में बहुत सारे जो है ना प्रॉब्लम्स आई थी और बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं भी ठीक है आपको भी बहुत प्रॉब्लम्स नज़र आती है आपके पर्सन को भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स नज़र आती है लेकिन फिर भी यहां पर थिंकिंग हो रही है क्या इस रिलेशन्सिप को आगे ले जाने की ठीक है तो मुझे यह नज़र आता है और कार्ड करस देखते हैं किela है तो मैं देख पा हूँ, यहां पे सके नंबर 42 हो सकता है कि आपकी एग मोड़ी हो ठीक है या 4% प्लस 2 यानिन कि 6 ठीक है 6 नंबर आपका date of birth हो सकता है आपके प्रसन का date of birth हो सकता है ठीक है नंर भी ध्यान में देना है ठीक है नंबर 19 ओके तो तो यहाँ पर हो सकता है नमबर 19 कुछ लोग जो है अभी जो है 19 साल के ही है और यहाँ पर हो सकता है कि 19 डेट आफ बर्थ भी रही होगी 19 है ना 24 किसी किसी की एज हो सकती है यहाँ पर यहाँ पर 45 तो 42-45 कुछ लोगों की एज हो सकती है है ना तो यह मुझे नजर आता है क्य यह नज़र आता है कि आप लोगों में age gap है और age gap की अनुसार से जो है ना थोड़ा मुझे यहाँ पर देख रहे है 42 और 45 ठीक है ना आसपास के उम्र के भी है देख रहे हैं यहाँ पर 24 है यहाँ पर 19 है तो यहाँ पर भी जो है ना मुझे वही नज़र आता है number 44 ऑके तो यहाँ पर कार्ड क्या बता रहे हैं देखो 44 यानि कि यह जो है आपकी age हो सकती है ठीक है आपके person की भी age हो सकती है तो यहाँ पर मैं जैसा कि देख पा रहे हूँ कार्ट्स में मुझे कार्ट्स बता रहे हैं कि आपके जो पर्सन है यहाँ पर अपना दिल थामे हुए यहाँ पर बैठे हुए है ठीक है ना इंतजार में इनके पास हजारों खुशियां है इनके पास हजार हर एक चीज है ठीक है लेकिन फिर भी यह आपके इंतजार में जहां तक लगता है आप दोनों का ठीक है आप दोनों की energy के अनुसार मुझे लगता है कार्ट में जो दिख रहे हैं आप दोनों साथ में या तो working हो या फिर काम से related मिलते जूलते रहते हो है ना तो यहां पर कुछ इस तरह की भी energy है इसके साथ ही मैं देखू तो आप आप य दोनों ही मुझे अनुसरे का इंतजार करते हुए नज़र आ रहे हो मैंने कहा की शुरू में ही कहा कि आप लोगों के relationship में बहुत सारी problems है देख रहे हो यहाँ फे बहुत सारी onions है हो सकता है कि आप दोनों को कोई और ही जो है ना यहां पर एक नई होने देना चाता है उनकी बहुत सारे मेरे viewers ऐसे हैं जो या तो twin flame journey में हैं या soulmate connection में हैं ठीक है आप लोग का connection soulmate connection हो सकता है क्योंकि other card भी मुझे वही बता रहे हैं आपके लिए ठीक है और यहां पर जो है अपने आपको healing पे जादा focus किया जा रहा है आपके द्वारा किया जा रहा है या आपके person के healing पे focus करने की पूरी कोशिश की जा रही है ठीक है आपने आपको हर दर्द से हर तकलिफ से निकालने की कोशिश की जा रही है ठीक है तो चलो आगे हम दुसरे card से यानि की tarot card से जो है ना tarot deck से देखते हैं और क्या आपके person सोच रहे हैं अब उनकी हम thinking को देख रहे हैं ठी ठीक है चलो मैं cards निकाल रही हूँ Please universe guide me Please guide me आप लोग इसके साथ है स्वादवित स्वाती को भी subscribe कीजिए मुझे बहुत अच्छा लगता है आप लोग उस channel पे भी comment करते हैं और मुझसे बात ही करने की कोशिश करते हैं और उस channel पे भी आप लोग कुछ न कुछ जो है ना रूज नया बनाने के लिए सीखते हैं अपने kitchen में ठीक है तो ज़रूर subscribe कीजिए उस channel को भी Please guide me ओकी चलो cards निकालते हैं ओके चलो ठीक है क्या सोच रहे हैं वो six of vents कार्ट्स आपको अच्छे से दिख रहे हैं ना very nice seven of pentacles eight of swords ओके और cards निकालते हैं three of vents okay the moon rebirth यानि कि death का card है ठीक है कोई तीसरा हो सकता है जिसकी वज़े से problem आ रही है है ना तो पहले मैं आपके sign की बात करती हूँ sign है यहाँ पे Taurus, Virgo, Capricorn ठीक है यहाँ पे Aries, Leo, Sage है मेरे पास और Magician है ऐसे Magician के पास हर एक sign होता है ऐसे Gemini, Libra, Aquarius भी है मेरे पास ठीक है और Aries, Leo, Sage तो मैंने आपको बताया ही यहाँ पे इनके पास Magician है तो Magician के पास हर एक sign होता है हर element होता है ठीक है तो यहाँ पे बात करते हैं अब आपके Reading की तो यहाँ पे Cards मुझे यही बात करते हैं मुझे यही बताते हैं कि आपके जो person है वो क्या सोच रहे है यहाँ पे देख रहे हो यह कार्ड में devil नजर आ रहा है ठीक है यहाँ पे एक ऐसा person है देख रहे हो यह कितना डड़ावना person है है न और यहाँ पे दो couple है न तो मुझे यहाँ पे नजर आता है आपके person काफी deeply thinking करते हुए नजर आते हैं इसी person के बारे में यानि कि इस connection के बा रहा है क्यों यह अपने आपको जो है न अपने अपने को रोक ले रहे है एक्शन लेने से पहले क्यों रोक ले रहे है क्या कारण है ठीक है तो आपके person के thinking मुझे यही नजर आ रहे है कि वो इस relationship में आगे क्यों नहीं बढ़ पा रहे है क्या कुछ यहाँ पर प्रॉब्लम मुझे ऐसा दिखता है जिसे कि devil की energy में है यानि कि आप दोनों का जो यह दर्दनाक यह जो situation गुजर रहा है यह जो phase गुजर रहा है आपके person उसको ले करके मुझे काफी जादा thinking करते हुए नजर आ रहे हैं हाला कि हाला कि यह person जानते हैं कि यह person जो है दिखो इस person को sexually attraction भ पनाने की लेकिन फिर यह सोच रहे हैं कि क्यों हम दोनों के बीच में यह सारी चीजे क्यों हो रही है हम दोनों एक दूसरे के क्यों नहीं हो पा रहे हैं है ना तो इस तरह की energy मुझे नजर आती है आपके cards में और आपके जो cards है clear बताते हैं कि आपके person जो है ना इसी चीज के बारे में ज्यादा thinking कर रहे हैं, आप दोनों का million क्यों नहीं हो रहा है, आप दोनों का reunion क्यों नहीं हो रहा है, आप दोनों की बिच में आखिर main problem क्या है, ठीक है, यह मुझे सोचते हुए आपके person दिख रहे हैं, ठीक है, ओके, so अगला card है, यहाँ पे six of wands का card, आपके person सोच रहे हैं यहाँ पे action लेने का, but यहाँ पे क्या है, यहाँ पे eight of swords का card है, the moon भी है, hermit का card है, यहाँ पे seven of pentacles भी है, जो यह cards मुझे बताते हैं, कि आप दोनों के relationship में, एक तो long distance relationship है, काफी ज़्यादा दर्द है, तकलीफ है, eight of swords के card से आपके person सोच रहे हैं, कि मेरा person भी कहीं ना कहीं, mentally बहुत ज़्यादा disturb है, मेरे behavior से हो, या फिर किसी और कारण से हो, लेकिन वो disturb है, अपने आपको blame करना, अपने आपको तकलीफ देना, अपने आपको, जो है ना, हर वक्त यह कहना कि नहीं, मेरा इस relationship में जाना सही नहीं था, है ना, क्योंकि मैंने उसको खुशिया नहीं दी, उसने मुझे खुशिया नहीं दी, ठीक है, तो एक तरह से देखा जाए, तो जो आपने expect किया था, ठीक है, आपको आपके person से नहीं मिला है, ठीक है, आपके person आपके बारे में यहीं सोच रहे हैं, कि मैंने उससे नहीं दिया, मैंने उसके साथ गलत कि मैंने उसको चीट किया उसको इस दर्द में डाला उसको इस तकलीफ में डाला है ना तो आज वो जिस भी हाल में है जिस भी situation में है वो मेरे कानन से है ठीक है इसका जिम्मेदार मैं हूँ ठीक है तो आपके person जो है ना यहाँ पे यह thinking कर रहे हैं इसके साथ ही यह जानते है seven of pentacles के card से मुझे दिखता है कि आपके person जानते हैं कि किसने कितना efforts लगाया है किसने क्या किया है कितना equal give and take होना चाहिए था उस time जब आप दोनों का relation रहा आपने उनको लाग समझाने की कोशिश की लेकिन इस person को समझ में नहीं आया ठीक है तो अब आपके person को यही समझ में आ रहा है यह लग रहा है कि हाँ शायद मैं उस time गलत था मैंने अपने efforts नहीं लगाए मुझे जितना अपने relationship पर ध्यान देना चाहिए था उस time मैंने ध्यान ना दे करके यहाँ पर गलती की है ठीक है तो आपके person का मुझे यह नजर आता है इसके साथ ही the moon और the hermit दोनों क parts मुझे बताते हैं कि आपके person काफी mentally परेशान है इनके मन में बहुत सारे situation कुछ ऐसे हैं जैसे कि होता है ना कि दो लोगों के बीच में कोई तीसरा है ना यहाँ पर क्या होता है mind game खेलता है तो वही हुआ है the devil की energy और moon का card मुझे clear है यहाँ पर कि आप दोनों के relationship में लाफ बढ़ काया है उसके बारे में आपके person सोच रहे हैं कि आँखिर यह हुआ क्यों यह हुआ क्यों और यह जो दर्धे सक्कुलीफ है मैं किसे क्यों नहीं कह सकता क्यों कि नहीं कह सकता क्यों कि मैं अपना अपनी different friend को किसी थिंकिंग कर रहे हैं आपके बारे में यहां पर मुझे यह नजर आता है कि यहां यह नजर कर ले ना अपने आप में आपको चीज़े मुझे नजर आती है आपके पॉरसन का अभी सुटेशन ठीक है अपने आपको अकीबा रखना, किसी के साथ involve नहीं करना कोई क्या कह रहा है घर में क्या चल रहा है ठीक है ना उस चीजों से खुद को बहुत अलग रखा है आपके person ने तो वो इस बारे में भी thinking कर रहे हैं कि आखिर मैं इतना अकेला हो कैसे गया मैंने अपनी खुशियां मैंने अपने सपने हर एक चीज के साथ एक तरीके से देखा जाए तो sacrifices करके मैं चलता आया हूँ और अभी भी मैं sacrifice ही कर रहा हूँ या कर रही हूँ ठीक है ना तो एक यहाँ पे यह भी मुझे 3 events के कार्ट से नज़र आता है देख कार्ट से नज़र आता है कि आपके जो person है यहाँ पे इंतजार कर रहे हैं ठीक है यह सोच रहे है कि मुझे थोड़ा सा time जो है ना और wait करना पड़ेगा मुझे जहां तक लगता है आपके person को लगता है कि मुझे wait करना पड़ेगा और शायद यह जो है ना अभी right time नहीं है कि मैं उसके लिए action लो या फिर उससे मैं बात करूँ ठीक है आपके जो person है काफी जादा deeply thinking कर रहे हैं ठीक है और यहाँ मैं cards में यह भी नज़र आता है मुझे कि आपके जो person है आपके जो person है काफी एक होता है कि हाँ यह दिल से सोचना और दिल से करने की चाहत होती है अब इस relationship को दिल से निभाने की चाहत होती है तो वो मुझे जो है ना चाहत नज़र आती है आपके person की ठीक है अब यह दिल से अपने पूरे efforts दालने के लिए सोच रहे है यहाँ पे death का card यानि की rebirth का card मुझे नज़र आता है rebirth यानि की यहाँ पे death का card मैंने बोला यहाँ पे rebirth यानि की यहाँ कहें तो एक होता है ना की chakra यानि की will of fortune है ना यानि की यह जो समय का पहिया है है ना इसके time के changing का या destiny के उपर भरोसा करके आपके person ये सोच करके आगे future के बारे में चल रहे हैं कि शायद future जो है न हम दोनों का साथ में हो जाए future में हम दोनों का जन्र जो है न यानि कि future में हम दोनों का जो relationship है ये काफी हद तक अच्छे तरीके से हम उसको बना पाएंगे एक नया जन्म हो सकता है है ना तो यहां पर मैं जो है कार्ट में देख पा रही हूँ आपके कि आपके पर्सन जो है ना लागातार यही सोच रहे हैं अभी इस वक्त और यहां पर मुझे six of wands के कार्ट से नजर आता है कि आपके जो पर्सन है यहां यहां पर क्लियर है यह अपने decision इन्होंने decision एक ले लिया है कि मुझे अब continue करना है है ना क्योंकि अब मैं इंतजार भी नहीं कर सकता मैं कब तक इंतजार करूंगा और कब तक उसको इंतजार करवाँगा है ना तो यहां पर एक तरीके से दिखा जाए तो आपके प्ट्रावल करके आपके पास आने के बारे में सोच रहे हैं और यह जो है ना आपको इस बार अपने साथ ले जाएँगे यहां पर बात हो रही है commitment की यहाँ पर सोची जा रही है commitment देने की शादी करने के बारे में सोचा जा रहा है the magician के card से मुझे लग रहा है कि आपने manifestation किया है आपने बहुत manifest किया है काफी time से manifest करते आ रहे हो है ना तो यहाँ पर क्या है कि manifestation जैसे जैसे आपने की है वैसे वैसे इस person पे असर भी हुआ है और यह person आपकी तरफ मुझे आते हुए भी नजर आ रहे हैं ठीक है ना तो यहाँ पे मुझे cards यह बताते हैं और cards मैं निकालती हूँ देखती हूँ कि क्या cards मेरे पास आते हैं इस love oracle deck से ठीक है ना चलो Please guide me Please, please guide me Please, please guide me Commitment मैंने कहा ना कि हाँ आपके person जो है ना commitment देंगे या फिर यह love proposal ले करके वापस आ रहे हैं एक marriage का proposal ले करके वापस आ रहे हैं यह सोच रहे हैं कि हाँ मुझे commitment देना चाहिए मुझे उससे बात करने चाहिए मुझे उससे कहना चाहिए अपने दिल की जो बाते हैं जो मेरी feelings है ठीक है ना वो आपके person जो है आप कहने कहना चाहते हैं आपसे कहना चाहते हैं और आपको commitment देना चाहते हैं मैंने पहले भी कहा कि soulmate connection आप लोगों का हो सकता है तो again मुझे cards वही बता रहे हैं कि आप दोनों का connection है ना soulmate connection हो सकता है ठीक है ओके यहाँ पे self respect यहाँ पे मुझे cards बताते हैं कि शायद आपने सोचा है कि मेरी self respect आपके person ने आपके सांद गलत behave किया या जो भी किया आप अपनी self respect पर आ चुके हो कि मुझे अब नहीं जुकना है मुझे नहीं जाना है मुझे ऐसा कुछ नहीं करना है जिससे मेरा person और मेरा relationship वो बेकार हो तो आपकी thinking भी आपके person जानते हैं कि हाँ आप अपनी self respect के लिए कुछ भी कर सकते हो और कहीं न कहीं इनके mind में ये सारी चीज़े आ रही है ठीक है abundance और यहाँ पे love है bottom of the deck का card जो कि मुझे cards बताते हैं कि आपका जो आपके person के साथ जो relation है ठीक है काफी काफी बहतर है यहाँ पे cards मुझे बताते हैं कि अब जो है न इस relationship में abundance आने वाली खुशियां आने वाली है अब आपके person आपको marriage का proposal देने वाले है अब आप दोनों का relation जो है न एक तरह किसे bonding बनने वाली है ठीक है न फुल bonding बनने वाली है आपके person के साथ ठीक है तो मुझे यहाँ पे clear नजर आता है कि आपके person आपको commitment देने वाले हैं और अगर marriage हो गई है तो फिर से साथ मी रहने वाले हो ठीक है न मुझे cards यहीं बता रहे हैं आज की इस reading में तो reading को अब हम ज्यादा लंबा नहीं खीचेंगे ज्यादा लंबा reading नहीं करेंगे और फिर मैं आपको एक short reading दूँगी फिर मैं night वाले reading देखूँगी कि आपको detail reading दूँ ठीक है मैं कोशिच करूँगी कि मैं detail reading ही आपको दूँ ठीक है ना तो I hope reading आप सब के साथ resonate की होगी अच्छी लगी होगी मिलते हैं अगली reading में तब तक हासते रहिए मुस्कुराते रहिए और मेशा खुश रहिए बाई